मनीष कश्यप जेल से छूट चुके हैं, उनके ऊपर से एनएसए हटाया जा चुका है और उसके बाद उनको कई केसेस में राहत दे दी गई है। उसके बावजूद मनीष कश्यप की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। अभी भी मनीष कश्यप जो है थाने का चक्कर लगा रहे हैं और अपनी परेशानियों को लेकर इधर उधर घूम रहे हैं। और अब जो सोशल मीडिया पर खबरें आ रही हैं उस हिसाब से मनीष कश्यप एक बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं। अब मनीष कश्यप किस मुश्किल में फंसे हैं और क्यों थाने का चक्कर लगा रहे हैं, हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। आइए अब हम आपको बताते हैं कि मनीष कश्यप की मुश्किलें क्यों बढ़ गई है। याद कीजिए, कुछ दिन पहले मनीष कश्यप का YouTube channel hack हो गया था और उसको किसी Pakistan के Hacker ने हैक कर लिया था, जिससे बात करते हुए मनीष कश्यप ने वीडियो बनाया था और सोशल मीडिया पर डाला था। और उसके बाद खूब इस बात की चर्चा हुई थी कि मनीष कश्यप का चैनल हैक करवाने में भारत के ही किसी व्यक्ति का हाथ है। और उसके बाद तमाम मीडिया की सुर्खियों में मनीष कश्यप का नाम सामने आया था और एक बार फिर मनीष कश्यप का Facebook Account और पेज जो है हैक कर लिया गया है। मनीष कश्यप का आधिकारिक Facebook account engineer Manish Kashyap से जो है वो हैक कर लिया गया है और उसके अलावा चार Facebook Page जो है वो हैक कर लिया गया है और कई Facebook Page पर मिलियंस में फॉलोअर्स की संख्या है। उनका Facebook Page मनीष कश्यप के नाम से है, वो हैक हो चुका है। sach talks जिस पर वो खबरें चलाते हैं वो हैक हो चुका है। सच टॉक Bihar नाम से उनका एक पेज है, वो भी हैक हो चुका है। और सच टॉक राजधानी नाम से एक पेज है, वो भी हैक हो चुका है। सोमवार की रात को लगभग एक बजे के आसपास इस बात की जानकारी मनीष कश्यप को हुई, जब उनके व्हाट्सएप पर लगातार अननोन नंबर से फोन आने लगा और उसके बाद जब उन्होंने फोन उठाया तो उस फोन को उठाने के बाद उनको बताया गया कि आपका अकाउंट और Facebook Page जो है उसको हैक कर लिया गया है और बदले में पाकिस्तानी हैकरों ने दो हजार डॉलर की मांग कर दी। अब मनीष कश्यप को जब ये पता चला, उसके बाद मनीष कश्यप जो है लगातार अपना सोशल मीडिया अकाउंट खोलने का प्रयास करने लगे और देखे अलग अकाउंट से देखने पर पता चला कि उनके पेज से कई अश्लील कंटेंट डाला गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी लेकर के अश्लील मैसेज डाला गया है उनके पेज पर। और उसके बाद मनीष कश्यप ने एक्शन लिया और फिर साइबर थाना की तरफ उन्होंने रुख किया। उन्होंने पहले ऑनलाइन आवेदन दर्ज किया, कॉल करके हेल्पलाइन में सूचित किया और उसके बाद उनको सुझाव दिया गया कि आप साइबर थाना जाइए और लिखित आवेदन दे दीजिए। फिर वो साइबर थाना जाते हैं, ईओयू के यूनिट में भी जाते हैं और वहां के साइबर थाने में भी अपना आवेदन देते हैं। और उसके बाद इस बात की चर्चा तेज हो जाती है कि क्या मनीष कश्यप का Facebook Account और पेज हैक करने वाला व्यक्ति आखिर है कौन।
क्योंकि मनीष कश्यप ने बताया है कि फिर से इनके अकाउंट को जो हैक किया गया है वो पाकिस्तानी कनेक्शन है। इनके Facebook Account और Facebook Page को वापस लाने के लिए पाकिस्तानी हैकरों ने 2000 डॉलर की मांग की है। 2000 डॉलर का अर्थ अगर भारतीय रुपए में समझना चाहते हैं आप तो लगभग एक लाख साठ हजार रुपए के आसपास डिमांड किया गया है। अब मनीष कश्यप जो है लगातार मुश्किल में फंसे हुए हैं और इस बात को लेकर के लगातार प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने ये भी जानकारी लाइव के माध्यम से दिया कि कई टीम जो है उनकी मदद के लिए तैयार है और लगातार प्रयास कर रही है कि उनके Facebook Account और Facebook Page को वापस लाया जा सके, लेकिन अभी तक सफलता हाथ नहीं लगी है और पिछले कुछ घंटों से लगातार जो है उनका Facebook Account और पेज हैकरों के चंगुल में है। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि आखिर कब मनीष कश्यप को इस चीज से छुटकारा मिलता है। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और ये भी बताइएगा कि आखिर मनीष कश्यप का YouTube चैनल और Facebook Account बार-बार हैक क्यों हो जा रहा है, आपको क्या लगता है इसके पीछे की वजह क्या हो सकती है। कमेंट करके अपनी राय हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।